मुझे लगता है उसे पैसे चाहिए और क्या इरादा हो सकता है उसका पेशक उसे पैसे ही चाहिए इसलिए उसने ये सब किया है क्यूंकि मैंने उसके मुताबिक उसे पैसे नहीं दिये पतमाश कहीं का उसने इतने पैसों के डिमांड की थी कि समझ नहीं आ रहा था कि हिक्मे इसकी पास नहीं जा रहे हैं। मैं कुछ भी करके पैसें का इतिजाम करती हूं। उसे पैसे देने से हालाद सुधरने वाले नहीं है आंटी। हमें कैसे पता कि वो रिहान के साथ कुछ नहीं करेगा। वो बहुत गुस्से में था, वो कुछ भी कर सकता है। क्या रिहान से ज्यादा कुछ इंपोर्टेंट है इस वक्त अगर वुराल को पैसे नहीं मिले तो हमारे प्लैन के बारे में सब को पता चल जाएगा तुम्हें जरा सभी अंदाजा है कि उसके बाद हमारे साथ क्या होगा अगर आप बुरा ना माने तो आपको एक बात याद दिला दूँ वुराल के साथ मेरा कोई अग्रीमेंट नहीं था आप ही मुसीबत में आएंगी ये ठीक नहीं है आउंटी ये सब आप अकेले नहीं समाल पाएंगे इस दिये कह रही हूँ हमें पुलिस के पास चले जाना चाहिए मैं कोई ने कोई रास्ता निकाल लोगी तो मुझ पर भरोसा रखो बस हमारा प्लैन जरूर कामियाब होगा आउंटी अगर आप पुलिस को फोर नहीं करने वाली है तो ये मान के चलिए कि मैं इन सब का हिस्सा नहीं हूँ कुछ भी हो सकता है और मैं कोई चांस नहीं लेना चाहती जैमरी तुम ऐसे वक्त में मेरा साथ छोड़कर चली जाओगी मॉम आपने रिहान को कहीं देखा वो सुभा से मुझे नजर नहीं आई उसका फोन भी ओफ है मैं क्या उस रिहान की सेक्रेटरी हूँ मुझसे क्यों पूछ रही हो तुम मैं चलती हूँ मुझे किसी से मिलना है लेट हो रहा है फिर मिलते हैं See you darling ये जेम्रे को क्या हुआ है वो इतनी जल्दी में क्यों थी तो उसी से पूछ लेती ना तुम मैं रेस्ट करने चाहरे हूँ आप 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 आप